Jagran Josh dot com के इस वीडियो में आप सभी के दोस्तों का स्वागत है। मेरा नाम है सैयद सौबान और इस वीडियो में आज हम बात करेंगे Assam power distribution company limited की तरफ से एक recruitment process निकाला गया है, APDCL recruitment process 2020 और 21। तो 743 Group A, बी और सी के लिए पोस्ट निकाली गई हैं, जहां पर आप ऑनलाइन एप्लीकेशन का जो सबमिशन है उसको स्टार्ट कर सकते हैं 9 दिसंबर से। तो इस वीडियो में हम इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। साथ ही साथ आपको दोस्तों बता दें कि अगर आप इस आर्टिकल को पढ़ना चाहते हैं आप हमारी वेबसाइट www.jagranjosh.com पर विजिट करके पढ़ सकते हैं। इसके अलावा इस आर्टिकल का लिंक भी हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप वहां से भी चेक कर सकते हैं इस आर्टिकल को। चलिए जानते हैं कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन इस recruitment से रिलेटेड। तो दोस्तों नीचे अब आप आएंगे इस आर्टिकल में तो यहाँ पर हमने आपको डिटेल में सारी चीज़ें मेंशन करके बताई हुई हैं। एक जॉब समरी यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो जैसे कि जो recruitment है, कौन सा ऑर्गेनाइजेशन है, क्या एजुकेशनल qualification चाहिए होगा, इसको शॉर्ट में हमने बताया हुआ है। यहाँ पर नोटिफिकेशन जो है 2 दिसंबर को स्टार्ट की गई है और लास्ट डेट सबमिशन की 18 दिसंबर बताई गई है। दोस्तों आप नीचे जब आएंगे तो यहाँ पर हमने आपको इंपॉर्टेंट डेट्स बताई हुई हैं, तो इंपॉर्टेंट डेट्स को आपको ध्यान में रखना है। 9 दिसंबर 2020 से ऑनलाइन एप्लीकेशन के सबमिशन की शुरुआत होगी और ये जो है 18 दिसंबर 2020 तक रहेगी। वहीं पर जो वैकेंसी डिटेल्स हैं उसको हमने यहाँ पर कैटेगरी वाइज बताया गया है। यहाँ पर हम दोस्तों Group A की कैटेगरी के अगर एक एग्जांपल लेकर बात करें तो अगर आप Assistant Manager के लिए अप्लाई कर रहे हैं जो कि इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, सिविल और इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन के लिए मांगा गया है Assistant Manager, तो आपने बीई और बीटेक किया हो किसी भी रिलेवेंट स्ट्रीम में। अगर आप एचआर के लिए यानी कि ह्यूमन रिसोर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं Assistant Manager की पोस्ट पर, तो आपने MBA या फिर PGDM किया हो, आपके पास उसकी डिग्री हो किसी भी स्पेशलाइजेशन में जो कि ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट या फिर पर्सनल मैनेजमेंट या फिर इंडस्ट्रियल रिलेशन सोशल वेलफेयर हो, किसी भी इंडियन रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से आप जो है आपने किया हो जो कि AICTE या फिर UGC से अप्रूव हो। इसी तरह से आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं या फिर आप देख सकते हैं डिटेल में, उसको आप देख लीजिए, उसके बाद फिर आप अप्लाई करिएगा। Group A के मैंने आपको एग्जांपल बता दिए। ग्रुप बी में अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपकी एजुकेशनल qualification ये होनी चाहिए। अगर आप Junior Manager इलेक्ट्रिकल के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Junior Manager मैकेनिकल के लिए, Junior Manager इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए, इस तरह से Junior Manager सिविल के लिए आपको अप्लाई करना है तो आपको डिप्लोमा चाहिए सिविल इंजीनियरिंग में फुल टाइम डिप्लोमा। अब हम सेक्शन सी यानी कि ग्रुप सी कैटेगरी की बात करेंगे तो असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर्स के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं तो आपके पास जो है bachelor degree in art, science या फिर कॉमर्स होना चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, जो कि मिनिमम आपने 55% मार्क्स हासिल किए हों या फिर इसके इक्विवेलेंट बीकॉम किया हो, एग्रीगेट जिसमें फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स किए हों आपने ऑनर्स मेजर सब्जेक्ट में बी कॉम में, और फिर fifty five percent marks aggregate आपके हो, जो कि इक्विवेलेंट हो फॉर आर्ट्स और साइंस ग्रेजुएट हैविंग मैथमेटिक्स और statistics as one of the subjects. आपने मैथमेटिक्स लिया हो या फिर स्टैटिस्टिक्स लिया हो, पचपन प्रतिशत मार्क्स आपको चाहिए या फिर इसके इक्विवेलेंट चाहिए। या फिर आपने मैथमेटिक्स या फिर स्टैटिस्टिक्स में एज ऑनर्स किया हो बी ए या फिर बीएससी में, जिसमें भी आपको 55% मार्क्स चाहिए। तो दोस्तों हमने आपको यहाँ पर हाइपर लिंक्स दे रखे हैं इन नोटिफिकेशन के, नोटिफिकेशन वन, टू और थ्री कैटेगरी में अलग-अलग दे रखा है हमने। नोटिफिकेशन फॉर एग्जांपल आप वन को देखना चाहते हैं तो आप जैसे क्लिक करेंगे ये रिडायरेक्ट कर देगा आपको इस पेज के ऊपर। आप इसका चाहे तो पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसी तरह से नोटिफिकेशन टू और नोटिफिकेशन थ्री के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पे आप क्लिक करेंगे तो ये आपको ये ऑफिशियल वेबसाइट पर लेकर आ जाएगा और वहाँ से आप अपनी डिटेल्स भी ले सकते हैं। अब सैलरी की बात करें तो Group A, बी और सी की पोस्ट के लिए Group A का पे स्केल जो है वो thirty seven thousand three hundred से लेकर वन लाख ट्वेल्व थाउजेंड तक रहेगा with grade pay of fourteen thousand two hundred. Group B की बात करें तो twenty five thousand to ninety two thousand with grade pay of twelve thousand one hundred. Group C की पे स्केल की बात करें तो twenty five thousand to ninety two thousand with grade pay of rupees eleven thousand इसकी सैलरी रहेगी। recruitment के लिए selection of the candidates will be done on the basis of CBT, computer based test, document verification and viva. इसके बाद नीचे दोस्तों आप आएंगे तो recruitment के लिए age limit आपको बताई गई है। Group A कैटेगरी के लिए आपकी उम्र 21 साल से कम नहीं होनी चाहिए और 44 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए Assistant Manager की पोस्ट के लिए। ग्रुप बी की कैटेगरी में Junior Manager के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो आपकी उम्र 18 से कम नहीं होनी चाहिए और 44 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। इसी तरह से ग्रुप सी की बात करें असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर्स की तो 21 साल से कम उम्र नहीं होनी चाहिए आपकी और 44 से ज़्यादा उम्र नहीं होनी चाहिए। और अपर age limit जो है वो 47 इयर्स तक दी गई है ओबीसी और एमओबीसी कैंडिडेट्स के लिए, 49 इयर्स एससी एसटी कैंडिडेट्स के लिए और 45 इयर्स जो है डिपार्टमेंटल कैंडिडेट्स के लिए दी गई है। जो भी कैंडिडेट्स इंटरेस्टेड हैं तो आप उसको डिटेल में अपने पोजीशन के बारे में पढ़ें, उसके बाद अब अप्लाई करें 18 से पहले पहले, 18 दिसंबर 2020 से पहले पहले, और 9 दिसंबर 2020 से इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन का सबमिशन की शुरुआत होगी। तो दोस्तों आपको ये भी ध्यान में रखना है, जब आप एप्लीकेशन फाइल करेंगे तो आप जनरल, ओबीसी और एमओबीसी कैंडिडेट के लिए अगर हैं और अप्लाई कर रहे हैं तो आपकी फ़ीस आठ सौ रुपये होगी। एससी एसटी कैटेगरी के लिए चार सौ रुपये फ़ीस ली जाएगी। तो दोस्तों ये थी जानकारी Assam power generation corporation limited यानी कि APDCL की जो recruitment निकाली गई है उसके लिए। अगर ये जानकारी आपको पसंद आई तो इस जानकारी को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करें Jagran Josh डॉट कॉम।